नमस्कार, जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel fire online class पर। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे ASC Centre North और साउथ के फर्स्ट और सेकंड ATC Recruitment 2022 का ऑफलाइन फॉर्म आप किस प्रकार भर सकते हैं। तो कंप्लीट जानकारी के लिए बने रहे हमारी वीडियो पर और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को ऑल पर सेट कर ले, जिससे कि आने वाली फायरमैन से संबंधित इंपॉर्टेंट न्यूज और अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो बात करते हैं कि किस प्रकार आप अपना ऑफलाइन फॉर्म भर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जानेंगे इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, उसके बाद जानेंगे फॉर्म को कैसे भरना है। तो ASC Centre North and South first second ATC requirement, fireman, fire engine driver, station officer और जो भी पोस्ट है वो किस प्रकार आप अपना ऑफलाइन फॉर्म भर सकते हैं। तो यह फॉर्म ऑफलाइन 25/6/2022 को स्टार्ट हो चुका है। इसकी लास्ट डेट है 15/7/2022। ठीक है, बात करते हैं टोटल पोस्ट की। तो साउथ 2 एटीसी में है 209 पोस्ट है और नॉर्थ एटीसी में है दो सौ उनचास पोस्ट। यहाँ पर योग्यता बताई गई है, योग्यता है 10वीं पास और 12वीं पास। ऑल इंडिया वैकेंसी होने वाली है और इसको मेल कैंडिडेट ही इसको इस फॉर्म को भर सकते हैं। एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो एज लिमिट जनरल कैटेगरी के लिए, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए यहाँ पर 18 से 25 साल रखी गई है, 18 से 28 साल ओबीसी कैटेगरी के लिए रखी गई है और 18 से 30 साल एससी और एसटी कैटेगरी के लिए रखी गई है। एप्लीकेशन फीस यहाँ पर फ्री है, यानी कोई भी फीस ली नहीं जा रही, आपसे कोई चालान नहीं कटा जा रहा है। यहाँ पर कुछ नोट है, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नोट है कि fireman and fire engine driver का फिजिकल होगा। एक पोस्ट के लिए एक ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, यानी आप फायरमैन या चौकीदार के लिए फॉर्म भर रहे हो तो एक पोस्ट के लिए एक ही बार अप्लाई कर सकते हो। अलग-अलग जगह से एक फॉर्म, जैसे चौकीदार का आपने अलग-अलग जगह से दो फॉर्म लगा दिया तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो आगे बात कर लेते हैं आप किस प्रकार अपना फॉर्म भर सकते हैं। तो सबसे पहले जो पृष्ठ आ चुका है, जो सबसे पहले नंबर का पेज है वो ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर अपनी सबसे पहले फोटो लगी होगी जो सेल्फ अटेस्टेड होगी, आधा साइन बाहर की तरफ और आधे साइन फोटो के ऊपर अपना होना चाहिए। आगे बात करते हैं जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप किस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो उसका यहाँ पर संपूर्ण नाम होना चाहिए, कंप्लीट नाम होना चाहिए। और जो भी यह फॉर्म आप ऑफलाइन भरना जा रहे हो बड़े अक्षरों में कंप्लीट यह फॉर्म भरा जाएगा। उसके बाद आप अपना पूरा नाम, अपना मोबाइल नंबर और अपनी email ID, email ID mobile number इसलिए पूछा जा रहा है यहाँ पर क्योंकि आपकी ईमेल आईडी के माध्यम से आपका एडमिट कार्ड आपको ईमेल आईडी पर भी दिया जाएगा, हो के तो आपका डाक के माध्यम से भी आपका एडमिट कार्ड आ सके। तो ईमेल आईडी यहाँ पर आपको जरूर लिखना है। उसके बाद आपका आधार कार्ड नंबर, आपके पिताजी का नाम और आपकी डेट ऑफ बर्थ। ठीक है, यहाँ पर आपको एड्रेस लिखना है।
कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस और एक आपका परमानेंट एड्रेस। अगर आप यहाँ पर दूसरी जगह पर रहते हो, वहाँ पर आपका एडमिट कार्ड मंगाना चाहते हो तो यहाँ पर उस एड्रेस को फिल करें और एक परमानेंट एड्रेस यानी आपका घर का एड्रेस, तो वह एड्रेस यहाँ पर नीचे आप फिल कर सकते हैं। ठीक है, इसके अंदर आपका पूरा कंप्लीट एड्रेस, आपका कौन सा पोस्ट लगता है, पोस्ट यानी डाकघर लगता है, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, ठीक है, स्टेट और आपका पिन कोड यहाँ पर फिल कर देना है। नेक्स्ट पेज की तरफ चलते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आप 10वीं, 12वीं और आप अगर डिप्लोमा किया हुआ हो, अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हो तो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। ग्यारहवें नंबर में आपको फिल करना है कि आपने कौन सी स्कूल से आपने यह 10वीं कक्षा की है और कौन से बोर्ड से कितने आपके नंबर आए हैं और रिमार्क में आपको पास लिखना है। तो यहाँ पर आपको तीन खाने मिलेंगे, उसके अंदर आपको यह फिल करना है टेंथ, ट्वेल्थ और आपने अगर डिप्लोमा किया है, कॉलेज किया है, पोस्ट ग्रेजुएट किया है तो यहाँ पर आपको अच्छी तरीके से फिल कर देना है। आगे पूछा गया है जेंडर के बारे में, तो जेंडर यहाँ पर मेल, क्योंकि इन फॉर्म को मेल ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। आगे कैटेगरी के बारे में पूछा गया है तो कैटेगरी आप जिस भी कैटेगरी के हो तो उस कैटेगरी में आपको यहाँ पर फिल कर देना है। जनरल, ओबीसी, एसटी वह यहाँ पर आपको लिख देना है। नेक्स्ट चलते हैं चौदह नंबर पर। यहाँ पर अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो इनको आप भर भर सकते हो। चौदह नंबर, पंद्रह नंबर इनको आप भर सकते हो। Full detail full details ex serviceman के लिए है। ठीक है, सोलह नंबर, सत्रह नंबर को आपको छोड़ देना है क्योंकि यह एक्स सर्विसमैन है, अगर कोई गवर्नमेंट सरकारी कर्मचारी है उनके लिए यहाँ पर डिटेल्स बताई गई है। आगे आ जाते हैं अठारह नंबर पर। इसमें पूछा गया कि अगर आप पास हो जाते हो, अगर पास हो जाते हो तो आप कहाँ पर अपनी पोस्ट लेना चाहते हो, तो आपको यहाँ पर पहली पोस्ट बतानी है, सेकंड पोस्ट बतानी है और तीन तीसरे नंबर पर पोस्ट बतानी है। आपको तीन पोस्ट यहाँ पर बतानी है, आप अपना कहाँ पर पोस्ट ले सकते हो, कहाँ पर आप ज्वाइनिंग लेना चाहते हो। तो आगे है आपके यहाँ पर साइन होंगे, ठीक है, और यहाँ पर आपको पैलेस यानी आपने जगह का नाम, यहाँ पर तारीख, जिस भी तारीख को आप डाकघर से यह अपना ऑफलाइन फॉर्म डाक के माध्यम से भेजोगे उस यहाँ पर डेट होनी चाहिए। और इस खाने के अंदर यहाँ पर जो खालिस्तान है इसके अंदर आपको यह बताना है कि आपने कितने फोटोकॉपी अपने डॉक्यूमेंट्स की लगाई है, कितने नंबर है, यानी कितने हैं, एक है पेज, छह पेज है, वहां पर आपको लिख देना है। ठीक है, नेक्स्ट पेज की तरफ चलते हैं। आगे आ चुके हैं, यह एक्स सर्विसमैन के लिए है, कैटेगरी एक्स सर्विसमैन के लिए है, यह आपको नहीं भरना है।
अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो भर सकते हो, ठीक है, यह जानकारी दी जाएगी। आगे है ओबीसी कैंडिडेट के लिए, जो भी कैंडिडेट ओबीसी कैटेगरी के अंदर आता है तो उसको यह कंप्लीट भरना होगा, ठीक है। अपना यह नाम होगा, पिताजी का नाम होगा, आप किस जगह से हो, कौन से गांव से, सिटी, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट, ठीक है। कंप्लीट जानकारी भरकर आपको अपना साइन और डेट और अपनी जगह यहाँ पर लिख देनी है। नेक्स्ट पेज की तरफ चलते हैं जहाँ पर आपका एडमिट कार्ड होगा, ठीक है। इस फॉर्म में दो एडमिट कार्ड यहाँ पर आगे से आए हैं, तो इसके अंदर आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, सिर्फ इसमें आपका अपना नाम, पिताजी का नाम और आपकी डेट ऑफ बर्थ लिख देनी है और आपकी यहाँ पर नीचे कैटेगरी लिख देनी है, साइन कर देने हैं और आपके यहाँ पर फोटो लगा देनी है। जो भी ये डिटेल्स है, roll number, exam centre allowed, तारीख, कितनी तारीख को आपको पहुंचना है, यह सब ऑफिस काम होगा। नेक्स्ट पेज भी यही होगा एडमिट कार्ड का। दो एडमिट कार्ड पेज है, दोनों को आपको इस प्रकार आपको फिल कर देना है। उसके बाद आप अपनी दो फोटो लेके उसके पीछे आपका अपना नाम और अपने पिताजी का नाम लिखकर फॉर्म के साथ भी रखना है। नेक्स्ट पेज की तरफ चलते हैं। लिफाफे, जो लिफाफे हैं उनको किस प्रकार फिल करना है, उन पे किस प्रकार अपना नाम नंबर लिखना है। तो सबसे पहले चलते हैं जिस लिफाफे के अंदर जो बाहर की तरफ लिफाफा रहेगा उसकी तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर एप्लीकेशन पोस्ट, जिस भी पोस्ट से आप अप्लाई कर रहे हो। सेकंड स्टेप ये है, कुछ स्टूडेंटों को ये समझ में नहीं आ रहा है तो उसमें अच्छी तरह बता देता हूँ। जिस भी स्टूडेंट की 50 से कम दसवीं के अंदर परसेंटेज है तो वह लाल पेन से लिखेगा, ठीक है। और जिस स्टूडेंट की इक्यावन से साठ परसेंट है या उससे ज़्यादा है तो वह ब्लू यानी नीले पेन से लिखेगा। अगर इकसठ से ऊपर है तो वह अपना ब्लैक पेन से लिखेगा। उसके बाद तीसरे स्टेप में है आपका साइन कर देना है, हस्ताक्षर कर देना है। तो चौथे स्टेप की तरफ चलते हैं। यहाँ पर फ्रॉम आपका नाम लिखना है, आपका एड्रेस, ठीक है, कंप्लीट एड्रेस, जिला, तहसील, अगर आपका गांव है लिख देना है और आपका यहाँ पर पिन कोड लिख देना है। एड्रेस पर यह आपको अपना फॉर्म भेजना है। तो जिस भी ई मित्र की शॉप से या जिस भी शॉप से आप फॉर्म खरीद के लाओगे उसके फर्स्ट पेज पर आपको एड्रेस लिखा होगा, ठीक है। यह हम फॉर्म भर रहे हैं नॉर्थ फर्स्ट एटीसी, जिसके अंदर दो सौ उनचास पद है, फायरमैन पद के लिए यह फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं। तो यह कंप्लीट एड्रेस भर देना है और साथ ही पिन कोड भर देना है। इसके अंदर जो लिफाफा जाएगा, जिसके अंदर वापस एडमिट कार्ड आएगा वहां से, तो उस लिफाफे को किस प्रकार आपको भरना है। तो यहाँ पर टू लिखकर कोमा लगाकर आप अपना नाम, अपना पिताजी का नाम, साथ ही आप अपना कंप्लीट एड्रेस जिस भी ज़िले में आप रहते हो, गांव, तहसील, यहाँ पर आपको लिख देना है और आपको पिन कोड, यहाँ पर आप दो मोबाइल नंबर फिल कर सकते हो, जिससे कि अगर आपका एडमिट कार्ड आए डाक के द्वारा तो आपको आसानी से कॉल कर लिया जाए। अगर एक भी कॉल से संपर्क ना हो तो दूसरे कॉल से कर लिया जाए, ठीक है। इसी प्रकार आपको कंप्लीट फॉर्म भर लेना है। यह फॉर्म कंप्लीट हो जाने के बाद इसको स्पीड पोस्ट या नॉर्मल पोस्ट के द्वारा हम इसको सेंड कर सकते हैं। आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स इसके साथ लगाना है, तो डॉक्यूमेंट्स के कर लेते हैं हम बात। सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं भेजने हैं, फोटोकॉपी भेजनी है सभी डॉक्यूमेंट्स की, ठीक है। सारे डॉक्यूमेंट्स पे आपके साइन होना चाहिए, यानी सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। तो सबसे पहले आपके पास 10वीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी करा लेनी है, उसके बाद आपकी 12वीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी करा लेनी है, सब पे आपका साइन होना चाहिए। अगर आप ओबीसी एसटी के अंदर हो तो आपका जाति प्रमाण पत्र लगेगा। उसके बाद जो लिफाफा मैंने आपको बताया था जो अंदर की तरफ होगा, यह लिफाफा, इसके ऊपर पच्चीस रुपए की डाक टिकट लगेगी, ठीक है। पच्चीस रुपए की डाक टिकट डाक ऑफिस से आपको मिल जाएगी, वह आपको इस पर लगाकर अंदर उस लिफाफे के अंदर रख देना है, ठीक है। तो दो पासपोर्ट फोटो जो मैंने आपको पहले बता दी है, दो पासपोर्ट फोटो इस लिफाफे के अंदर रखना है और उसके पीछे अपना नाम, पिताजी का नाम, ठीक है। आधार कार्ड की फोटोकॉपी, अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो वह जरूर जरूर लगाना, ठीक है। ऑल डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए, ठीक है। आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई है। अगर कोई भी दिक्कत हो तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन है, टेलीग्राम पर ज्वाइन करें और अपना कमेंट इस वीडियो के एंड में जरूर करना। वीडियो किस प्रकार लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।